हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने जस्ट अभी अभी jiocinema पर आसेक नाम की फिल्म देखकर ख़त्म की, आसेक। तो यार ऑनेस्टली मुझे इस मूवी के बारे में कोई भी जानकारी नहीं थी। एक पोस्टर मैंने देखा था जो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग भी लगा था। तो कल मेरे पास देखने के लिए बहुत सारा कंटेंट था एंड कल रात भर, आज पूरे दिन भर मैं काफ़ी ज़्यादा बिजी था उन्हीं कंटेंट को लेकर, तो इसको देखने का मौका नहीं मिला। तो मैंने आज अभी थोड़ी देर पहले इसको देखकर ख़त्म किया, थोड़ी देर पहले मतलब दस मिनट पहले इसको देखकर ख़त्म किया। And let me tell you दोस्तों, मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा इस मूवी को लेकर। यार मूवी का जो हॉरर है, जो इंटेंसिटी, एक्साइटमेंट, जो थ्रिल है, जो टेंशन है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मतलब स्पेसिफिकली मैं कह सकता हूँ कि मूवी का जो थ्रिल है वो मुझे ज़बरदस्त लगा, बहुत पसंद आया। एंड मूवी ने मुझे वाकई काफ़ी थ्रिल किया। एंड इतना थ्रिल मुझे हॉरर के नाम पर काफ़ी टाइम के बाद मुझे इतना थ्रिल देखने को मिला। मतलब पिछली दफ़ा मैंने एनाबेल मूवी देखी थी जहाँ पे मुझे इतना ही थ्रिल देखने को मिला था, जिसका review मैंने अभी तक पब्लिश भी नहीं किया। तो यार मूवी का जो थ्रिल है वो काफ़ी अच्छा था। एंड स्टोरी लाइन जो भी है, स्टोरी लाइन जो कुछ भी है वो ठीक ठाक थी, काफ़ी इंटरेस्टिंग थी। एंड मूवी की जो पेसिंग है, जो लेंथ है एंड जो भी चीज़ें एलिमेंट मूवमेंट यहाँ पर है वो काफ़ी अच्छी थी। एंड मूवी में मैं ईजिली इन्वेस्ट हो गया, मतलब एक बार जब मैं ईजिली इन्वेस्ट हो गया जिसमें कि थोड़ा वक्त लगा एंड उसके बाद डेढ़ पौने दो घंटे की ये फिल्म मतलब मैंने ईजिली देख ली। मतलब उसके बाद मुझे पेसिंग को लेकर, लेंथ को लेकर बोरिंग जैसे या ड्रैग होते हुए या डिस्कनेक्टिंग जैसे या डिस्ट्रैक्ट जैसे इशूज़ देखने को नहीं मिले। जब चीज़ें क्लियर हो गई, समझ में आ गई कि यहाँ पर क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, किस किस लिए हो रहा है, किस तरह की चीज़ें यहाँ पर हैं एंड कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है, किस लिए कर रहा है, तो वो उसके बाद मूवी काफ़ी ज़्यादा फास्ट पेस हो जाती है, मैं ऐसा कह सकता हूँ। एंड उसके बाद मुझे कहीं पे भी ऐसा मौका नहीं मिला, इस मूवी ने मुझे मौका नहीं दिया कि कि भाई मैं इस मूवी को छोड़ दूँ या पॉज कर दूँ या ब्रेक ले लूँ या कुछ और कर लूँ। जो कुछ भी मेरे दिमाग में आइडियाज़ चल रहे थे वो सारे ख़त्म हो गए एंड मैं पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेट करने के बैठ गया इस मूवी पर। तो यहाँ पर स्टोरी लाइन कुछ यूँ है कि एक बंदा है जिसको कुछ अजीब-व-गरीब चीज़ें दिखाई पड़ती हैं, वो एक्सपीरियंस करता है। And movie I guess UK में सेट है, यूके में बेस्ड है। तो उसको रोनी नाम है उसका, उसको कुछ अजीबो-गरीब चीज़ें दिखाई पड़ती हैं, दिखाई देती हैं एंड वो कुछ हॉरर टाइप की, of course super natural horror. तो उसकी जो गर्लफ्रेंड थी प्रियंका, उसके उस उन दोनों का ब्रेकअप हो गया एंड वो प्रियंका धमकी देती है कि मैं तुझको देख लूँगी एंड उसके बाद वो एक नई लड़की से मिलता है। तो फिर चीज़ें कुछ उस तरह की होती हैं। तो इससे ज़्यादा अगर मैं बताऊंगा तो भाई स्पॉइलर आउट हो जाएगा, इससे ज़्यादा मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मुझे भी घंटा पता था इस मूवी के बारे में। तो इतना ही फ़िलहाल के लिए मैं बता पाऊँगा। लेकिन जो राइटिंग है, जब चीज़ें क्लियर हो गई, बिल्डअप हो गई, जिसमें थोड़ा वक्त लगता है शुरुआत में, तो उसके बाद मूवी की जो राइटिंग है वो काफ़ी टाइट हो जाती है एंड एक इंटेंसिटी, एक्साइटमेंट है जैसा कि मैंने कहा, एंड थ्रिल काफ़ी अच्छा था। लेकिन अंत में यार चीज़ें करीब सात आठ मिनट की जब फिल्म रह गई, जब उसका जब उसका रियल चेहरा दिखाई पड़ा, असली चेहरा दिखाई पड़ा बाहर से, यार वो वी एफ एक्स भी बिगड़ गया। एंड उसके बाद यार मूवी में मतलब ना हॉरर बचा, ना थ्रिल बचा, ना टेंशन बचा, कुछ भी नहीं है। क्लाइमैक्स के नाम पर कुछ भी नहीं था। वो जो टब था, जो आइस क्यूब थे, बर्फ़ थी, पानी था, वहाँ तक तो ठीक था। पुलिस वाला आया, वहाँ तक भी ठीक था। एंड उसके बाद वो लोग जाके उस टब को देखते, वहाँ तक भी ठीक था। लेकिन उसके बाद यार वो जो सात आठ मिनट थे अंत वाले, वो बिल्कुल ही कचरा हो गई, बिल्कुल ही बेकार हो गए। एंड यहाँ पर एक चीज़ और मैंने देखी, मुझे देखने को मिली, मुझे जानने को मिली, वो जो football football team and lightning and ग्यारह प्लेयर, वो चीज़ें रियल थी, मैंने कंफर्म करी हैं इस मूवी को देखने के बाद, मैंने क्रॉस चेक किया तो वो चीज़ मुझे काफ़ी मतलब यार थोड़ी सरप्राइजिंग लगी एंड यहाँ पर बताई गई है। तो ये था। एंड इसको देखते वक्त मुझे नेटफ्लिक्स का जो शो है हुल, उसकी याद आ रही थी, जो कि हॉरर के नाम पर काफ़ी अच्छा कंटेंट था इंडिया में, जो इंडिया ने बनाया था। तो भाई ये है मूवी में स्टोरी लाइन ठीक ठाक थी, राइटिंग ठीक ठाक थी, पोटेंशियल ट्रीटमेंट ठीक ठाक था, इंटरेस्टिंग था। एंड आज मैंने 1920 हॉरर्स ऑफ द हार्ट देखी, तो वही मैं कहूँगा कि भाड़ में जाए 1920, आप इस जाके इसको देखो, उससे तो बेहतर ही है, कुछ बहुत ग्रेट नहीं है लेकिन उससे तो बेहतर ही मुझे लगी। एंड जैसा कि मैंने कहा, चीज़ें जब क्लियर हो गई, जब मैं इस मूवी में इन्वेस्ट हो गया, तो उसके बाद ये मुझे काफ़ी ठीक लगी, काफ़ी ज़्यादा ग्रिपिंग लगी, काफ़ी ज़्यादा इंगेजिंग लगी। लेकिन चीज़ों को आप गेस करने लग जाओगे यहाँ पर, उनके रिवील करने से पहले ही आप कहीं ना कहीं अंदाज़ा लगाने लगोगे कि ये है इसकी वजह, जो वायर भी था। एंड डायरेक्टर यार उसको उतना अच्छे से संभाल नहीं पाए। एंड राइटिंग जो है, मतलब कहानी जो है वो थोड़ी यार और अच्छी हो सकती थी। जो अंत था, जो मूवी का जो अंत था, जो स्टार्ट था, वहाँ पर चीज़ें थोड़ी और ज़्यादा टाइट हो सकती थी। तो कुछ इशूज़ यहाँ पर इस तरह के देखने को मिले। लेकिन वही मैंने जैसा कि कहा, मूवी का जो थ्रिल है और जो हॉरर है वो मुझे ज़बरदस्त लगा, वो मुझे देखकर मज़ा आ गया। बाकी यार यहाँ पर Sonnalli Seygall हैं, Vardhan Puri हैं, Siddhant Kapoor हैं एंड एलिना रॉ एक्ट्रेस देखने को मिलते हैं, जो एलिना मतलब वो जो प्रियंका थी। तो एक्टिंग लगभग सभी की अच्छी, Vardhan Puri का काम और Sonnalli Seygall का काम मुझे सबसे ज़्यादा Vardhan Puri का काम बेस्ट लगा यहाँ पर। एंड Sonnalli Seygall, Siddhant Kapoor का भी काम अच्छा है। एंड Adi Chugh वो जो उसका दूसरा फ्रेंड था, तो एक्टिंग लगभग सभी की अच्छी है एंड ठीक ठाक थी, इंटरेस्टिंग थी, एंगेजिंग थी। तो थ्रिल मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। So two and half star out of five, या फिर मेरी रेटिंग रहेगी two point seven stars out of five. आपने देखी है तो लिख कर बताना कि आप लोगों का इस मूवी पर क्या take. And like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को। एंड मैं कहूँगा कि फैमिली के साथ देख सकते हैं, कुछ एक किसिंग सीन्स वगैरह यहाँ पर हैं। अपना टेक लिख के बताना एंड लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And this is NiteshAnand signing up, thank you.